Hey, good morning everybody and welcome to my YouTube channel. आज हम लोग Plato के बारे में पढ़ेंगे and trust me it's gonna be magical. I am very excited, so let's get started. इस वीडियो में दोस्तों हम लोग Plato को दो पार्ट में, Plato के बारे में दो चीज़ें पढ़ेंगे। एक तो उनका ब्रीफ इंट्रोडक्शन देखेंगे और फिर उनकी थियोरी ऑफ आइडियाज़ को समझेंगे। ये Plato का पार्ट वन वीडियो है, नेक्स्ट पार्ट भी अपलोड हो जाएगा जिसमें हम लोग Plato को पूरा कवर करेंगे। So let's start with the introduction part. Friends, Plato के बारे में पढ़ते हुए एक स्टूडेंट को सबसे पहले ये मालूम होना चाहिए कि Plato के जो गुरु थे वो Socrates थे। So he was a disciple of Socrates. Socrates के बारे में हम लोगों को कहीं लिखा हुआ नहीं मिलेगा क्योंकि उन्होंने अपनी कोई बुक नहीं लिखी है। सॉरी, उनके बारे में लिखा हुआ मिलेगा बट उन्होंने खुद कोई बुक नहीं लिखी है। Plato ने ही अपनी बुक्स में Socrates के बारे में बताया है। So Plato was the most brilliant disciple of Socrates. Plato का ओरिजिनल नेम एरिस्टोकल्स था। उनकी ब्रॉड, उनके ब्रॉड शोल्डर्स और स्टाउट बॉडी जो कि अर्थ की प्लेट्स से रिजेंबल करती थी, इस वजह से उनका नाम Plato रख दिया गया। तीसरी बात Plato के बारे में कि Plato को फादर ऑफ पॉलिटिकल philosophy कहा जाता था। क्यों कहते थे उन्हें फादर ऑफ पॉलिटिकल philosophy? क्योंकि उन्होंने ही पहली बार बताया था कि व्हाट कॉन्स्टिट्यूट्स ideal state. उन्होंने ideal state के बारे में बात की थी। अब ये ideal state क्या है? तो आइडियल Plato ये कहते थे कि एक दूसरी दुनिया है, एक दूसरी दुनिया है जो कि परफेक्ट दुनिया है। वो मानते थे कि हम जिस दुनिया में रहते हैं ये वर्ल्ड एक वर्ल्ड ऑफ इल्यूज़न है, यहाँ पे कुछ भी परफेक्ट नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कहीं भी कुछ परफेक्ट नहीं है। Plato के अकॉर्डिंग एक दूसरी दुनिया है जो कि ideal state कहते थे वो उसको, वो वर्ल्ड ऑफ गॉड है, वो भगवान का देश, अ, स्टेट है और वहाँ पे सब कुछ परफेक्ट है, कुछ भी इम्परफेक्शन नहीं है। बट ये जिस दुनिया में हम रहते हैं वो एक इल्यूज़न की दुनिया है, यहाँ सब कुछ परफ-, कुछ भी परफेक्ट नहीं है। तो Plato जो थे वो इस दुनिया को अपनी जो कन-, अपना जो, न, उनका जो जहाँ वो पैदा हुए थे उसको वो भी वो परफेक्ट बनाना चाहते थे, उसको भी वो आइडियल बनाना चाहते थे, गॉड्स आइडियल वर्ल्ड की तरह। इसीलिए Plato को यूटोपियन कहा जाता है, का-, क्योंकि वो जो भी सोचते थे वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था, इसलिए उनको यूटोपियन कहा जाता है। तो ये था Plato का ideal state. वो कहते थे, तो उन्हें फादर ऑफ पॉलिटिकल philosophy क्यों कहा जाता था? पहला रीज़न क्योंकि वो, अ, उन्होंने पहली बार बताया कि व्हाट कॉन्स्टिट्यूट्स ideal state. दूसरी बात उन्होंने बताया कि what constitutes good political life. यहाँ पे उन्होंने गुड पॉलिटिकल लाइफ की बात की, इसलिए उन्हें फादर ऑफ पॉलिटिकल philosophy कहा जाता था।
फादर ऑफ philosophy कहते थे हम Socrates को, लेकिन हम Plato को फादर ऑफ पॉलिटिकल philosophy कहते थे, क्योंकि इन्होंने पहली बार बताया कि what constitutes good political life. तीसरी बात वो कहते थे ethics of political class, political class का क्या एथिक्स होना चाहिए उसके बारे में वो बात करते हैं। पॉलिटिकल क्लास के बारे में आप अगली वीडियोस में जब और Plato को समझेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। चौथा पॉइंट Plato के बारे में ये हमें पता होना चाहिए कि Plato को हम यूटोपियन कहते हैं और आइडियलिस्ट कहते हैं। यूटोपियन क्यों कहते हैं ये आपको पता चल चुका है, क्योंकि वो आ-, अपने जिस ideal state के बारे में बात करते हैं वो इतना इम्प्रैक्टिकल है कि लोग Plato को यूटोपियन कहते हैं। और आइडियलिस्ट क्यों कहते हैं Plato को? क्योंकि Plato आइडिया को रियल मानते हैं। आइडिया मतलब क्या? एक ऐसा वर्ल्ड का आइडिया जो कि पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन Plato की नज़र में वो परफेक्ट है और वो यहाँ पॉसिबल नहीं है। वो कहते हैं आइडिया इज़ रियल और जिस वर्ल्ड में हम लोग रहते हैं वो इल्यूज़न है, इसलिए Plato को आइडियलिस्ट कहा जाता है। तो हम लोगों ने Plato के बारे में क्या-क्या देखा? हमने देखा कि वो Socrates के disciple थे और उनका ओरिजिनल नेम एरिस्टोकल्स था। हमने देखा उन्हें फादर ऑफ पॉलिटिकल philosophy क्यों कहा जाता है और हमने देखा कि Plato को यूटोपियन और आइडियलिस्ट भी कहा जाता है। So let's move on to the next slide. अब देखो Plato के इंट्रोडक्टरी पार्ट में हमें ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है समझना कि Plato का बिगेस्ट कंट्रीब्यूशन जो है वो है his theory of philosopher king. वो philosopher किंग के बारे में बात करते हैं। अब ये philosopher किंग क्या है? तो Plato कहते थे कि in ideal state philosophers are rulers. तो देखो हमारे, हमारा जो ये इल्यूज़न की दुनिया है Plato के अकॉर्डिंग, उसमें जो रूलर्स, कोई भी उठ के रूलर बन जाता है और पूरा जो पूरा सिस्टम को ख़राब कर देता है। लेकिन जो ideal state है वहाँ पे सिर्फ फिलोसोफर्स ही रूलर होते हैं, क्योंकि Plato के अकॉर्डिंग फिलोसोफर्स के अंदर ही रूल करने की कैपेसिटी होती है। आगे की थियरीज में आपको ये सारे टर्म्स बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएँगे। तो अब Plato अपने, Plato की लैंग्वेज में वो क्या, कैसे एक्सप्लेन करते हैं? Plato कहते हैं until philosophers are rulers और rulers learn philosophy there is no end to the predicaments of human life. इतना बड़ा स्टेटमेंट देते हैं Plato. वो कहते हैं कि जब तक जो राजा है वो philosophy सीख ना ले या जो philosopher है वो ही राजा ना बन जाए, तब तक एक अच्छा सिस्टम स्टैब्लिश नहीं हो सकता है। मतलब Plato के अकॉर्डिंग राजा को दर्शन आना ही चाहिए, राजा को philosophy आनी ही चाहिए, तभी एक सिस्टम अच्छे से वर्क करेगा। सो, ये कवर हो गया। अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब Plato, Plato के इंट्रोडक्टरी पार्ट में और क्या-क्या जानना इंपॉर्टेंट है, तो देखो Plato developed his devoted his life to one goal. Plato ने अपनी पूरी ज़िंदगी में एक ही गोल पे काम किया। वैसे तो क्योंकि देखो उनका गोल क्या था, helping people to reach a state of eudaimonia. अब ये यूडेमोनिया क्या है? यूडेमोनिया का मतलब है फुलफिलमेंट। अब देखो लाइफ में हम चाहे कुछ भी करें, हमारा एम क्या होता है? हैप्पीनेस, फुलफिलमेंट, सेटिस्फैक्शन, है ना। तो Plato चाहते थे कि उनका जो, जो भी स्टेट है उसमें जो भी लोग रह रहे हैं उनको सेटिस्फैक्शन हो, फुलफिलमेंट हो, वो एन्जॉयमेंट के साथ जिए। तो इसी गोल के पीछे उन, इसी की वजह से उन्होंने सारा थियरी वो लेकर आए। वो देख रहे थे कि उनका एथेंस में उस वक्त जो डेमोक्रेसी है वो अच्छे से काम नहीं कर रही है। Socrates जो कि उनके गुरु थे उनको भी मार दिया गया। इसीलिए वो कहते थे कि जो इतना बेवकूफ़ राजा है जिसने उस वक्त के लैंड पे सबसे वाइजेस्ट मैन को मार दिया, तो उसे राजा होने का हक ही नहीं है। राजा को तो तभी उन्होंने ये समझा कि राजा जो है उसको philosopher होना बहुत ज़रूरी है ताकि वो सही गलत की उसको समझ अच्छे से हो, और जब एक philosopher किंग होगा तभी फुलफिलमेंट सारी प्रजा को मिल सकती है। तो उनका एम था यूडेमोनिया, मतलब कि लोगों को फुलफिलमेंट तक, फुलफिलमेंट के स्टेज तक पहुंचाना। अब दोस्तों दूसरा पॉइंट क्या है कि बुक्स ऑफ Plato. Plato की बुक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो Plato ने थर्टी सिक्स बुक्स, छत्तीस किताबें लिखी हैं Plato ने, लेकिन आ, बहुत सारी आ, जो फेमस, सबसे फेमस जो बुक्स हैं वो हैं the Republic, the Symposium, the Laws, the Meno, the Apology and the Statesman. चालीस साल की उम्र में Plato ने द Republic में लिखी थी, जिसने सच में धूम मचा दिया था। मतलब Republic लिखे जाने के बाद तो जो एक राजा था डायनीसियस, जिसने Plato को बुलाया और उसने कहा कि तुम मेरे स्टेट को एक ideal state बनाओ और जो भी तुमने लिखा है उसको मेरे स्टेट में इम्प्लीमेंट करके देखो। वैसे हम लोग इसके बारे में किसी और वीडियो में बात करेंगे। वहाँ Plato गए तो थे, लेकिन जब उन्होंने वहाँ अपने रूल्स अप्लाई करना शुरू किया तो वो तो एक बहुत ही डिक्टेटरशिप टाइप की वहाँ पर सिस्टम था और वो राजा ऐसा नहीं था, तो वो, वो फिर गुस्सा हो गया और उसने इनको ही फिर जेल में डाल दिया। फिर वो अपने किसी दोस्त की मदद से जेल से बाहर निकले और फिर उन्हें फिर अपनी और किताबों में उन्होंने बताया कि ये जो ideal state है वो यहाँ पे पॉसिबल ही नहीं है, यहाँ पे ऐसे लोग हैं। तो फिर उन्होंने second ideal, second best state की बात की थी। इसके बारे में हम लोग कभी और जानेंगे। फ़िलहाल यहाँ पे आप लोग Plato की बुक्स के बारे में ज़रूर नोट डाउन कर लीजिएगा। छत्तीस किताबें थी जिसमें से ये छः किताबें बहुत फेमस थी और Republic तो बहुत ही ज़्यादा फेमस थी। अब नेक्स्ट पॉइंट दोस्त, दोस्तों Plato के बारे में ये है कि Plato ने जो है अपनी एक स्कूल समझ लीजिए, Plato उस वक्त पहला, मतलब पहली ऐसे कुछ स्कूल टाइप का सिस्टम Plato ने स्टार्ट किया था, तो उसका नाम ही उन्होंने एकेडमी रख दिया। उनके स्कूल का नाम ही एकेडमी था, ठीक है। और इस एकेडमी से बहुत बड़े बड़े ब्रिलियंट फिलोसोफर्स निकले, जैसे कि Aristotle. Aristotle was a disciple of Plato, Plato के शिष्य थे एरिस्टोटल। ये आपको क्रोनोलॉजी याद रखनी पड़ेगी।
सबसे पहले Socrates आए, Socrates के शिष्य बने Plato और Plato के शिष्य बने एरिस्टोटल। तो एरिस्टोटल निकले उनकी एकेडमी से, तो Plato की जो एकेडमी थी उसमें कोई भी जाके नहीं पढ़ सकता था। Plato की एकेडमी में सिर्फ इंटेलिजेंट ब्रिलियंट पीपल पढ़ते थे, जिसमें जिनको साइंस और इन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, मैथ्स, साइंस, ट्रिग्नोमेट्री, इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था, वही लोग Plato की एकेडमी में पढ़ सकते थे। और इसी एरिस्टोटल जो Plato के शिष्य थे वो भी बाद में चलकर अपना एक स्कूल स्टार्ट करते हैं जिन जिसका नाम होता है लाइसियम। और उस लाइसियम में, एरिस्टोटल के लाइसियम में कोई भी पढ़ सकता है, कोई भी, क्योंकि एरिस्टोटल ये समझते हैं कि जो भी अपने रास्ते से भटक गया है उसे रास्ते पर लाने की जिम्मेदारी उनकी है और एक एक टीचर की होती है, एक philosopher की होती है, जिसकी जिसलिए वो जिसकी वजह से वो अपना रूल Plato के एकेडमी जैसा नहीं रखते हैं कि सिर्फ वहाँ पे ब्रिलियंट लोग ही पढ़ेंगे। तो एरिस्टोटल के लाइसियम में कोई भी पढ़ सकता था, लेकिन Plato के एकेडमी में सिर्फ ब्रिलियंट और इंटेलिजेंट लोग ही पढ़ते थे। सो, थोड़ी सी एक्स्ट्रा चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ साथ में, ताकि आपको इंटरेस्ट आपका बना रहे। Now let's move on to the next slide. अब हम लोगों ने Plato का इंट्रोडक्शन देख लिया, हमने थोड़ा सा ब्रीफ में ही देखा है। अगर आप कहोगे तो मैं इंट्रोडक्टरी पार्ट पे एक अलग से वीडियो बना दूंगी। अब ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो आपको Plato के बारे में पता होनी ही चाहिए। अब हम लोग Plato की theory of ideas के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों, Plato ने जो अपना theory of ideas दिया, वो उसमें Plato की थियरी ऑफ आइडिया जो है उसमें उन्होंने एक ही बात को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, और वो क्या है? Reality is the shadow of ideas, जो कि उनका ideal state बताते वक्त मैंने आपको बताया था कि Plato ये मानते हैं कि हमारा वर्ल्ड जो है वो इल्यूज़न है, वो और आइडियल वर्ल्ड ही असली दुनिया है, वहीं पे सब कुछ परफेक्ट है, ठीक है। तो Plato मानते थे कि वो जो असली दुनिया है जहाँ पे सब कुछ परफेक्ट है, उसी का एक शैडो है हमारी दुनिया। मतलब कि गॉड्स वर्ल्ड में जो कि परफेक्ट ideal state है, अगर मान लीजिए वहाँ एक घर है, बहुत ही खूबसूरत घर है, परफेक्ट घर है, उससे खूबसूरत परफेक्ट घर कहीं और नहीं हो सकता है, लेकिन हमारी दुनिया में अगर वैसा ही कोई घर है तो वो सिर्फ उसकी एक परछाई मात्र है, वो असली परफेक्ट घर कभी हो ही नहीं सकता है, ठीक है। वो उस लेवल के परफेक्शन तक कभी पहुंच ही नहीं सकता है। उनका मानना है कि हमारे वर्ल्ड में जो कुछ भी है वो सिर्फ रियल वर्ल्ड मतलब आइडियल वर्ल्ड की एक परछाई है, एक शैडो है, ठीक है। तो उनकी theory of ideas में वो यही एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं कि reality is the shadow of ideas, ठीक है। और वो ये भी बताते हैं कि इल्यूज़न, रियल नॉलेज और इल्यूज़न, नॉलेज ऑफ इल्यूज़न, मतलब किसी इल्यूज़न में और किसी रियल नॉलेज में क्या अंतर है, ठीक है।
तो ये दिमाग में जैसे ही Plato का थियरी ऑफ आइडियाज़ आप सुनो, आपके दिमाग में ये आ जाना चाहिए कि reality is the shadow of ideas. Plato कहते थे कि जो भी रियलिटी है, जो हम रियलिटी किसको कह रहे हैं, मतलब हम लोग जिसको रियल समझ रहे हैं, वो रियलिटी वो आइडियाज़ का एक शेडो मात्र है, ठीक है। इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए Plato ने एलेगरी ऑफ केव्स का कंसेप्ट दिया, ठीक है। और एलेगरी ऑफ केव्स को अच्छे से समझने के लिए आपको Plato के थियरी ऑफ सोल को अच्छे से समझना होगा। तो इसीलिए Plato के थियरी ऑफ आइडियाज़ में हम लोग दो चीज़ देखेंगे। पहले पार्ट में हम लोग थियरी ऑफ सोल को समझेंगे। क्यों समझेंगे थियरी ऑफ सोल को? एलेगरी ऑफ केव्स को समझने के लिए। और एलेगरी ऑफ केव्स को क्यों समझेंगे? Plato के थियरी ऑफ आइडियाज़ को समझने के लिए। So let's move on to the next slide. Now theory of soul. अब देखो Plato की थियरी ऑफ सोल क्या कहती है। तो Plato कहते हैं कि हर आत्मा में, हर सोल में तीन एलिमेंट होते हैं, reason, courage and appetite. Reason क्या है? क्वेश्चन करने की पावर। अब देखो आप अगर कोई भी चीज़ देख करके जब क्वेश्चन करते हो, ये ऐसा क्यों है, ये ये रूल क्यों बना, हमारे गवर्नमेंट ये पॉलिसी लेकर क्यों आई, हमें क्यों इसे फॉलो करना चाहिए, तो ये रीज़न का एलिमेंट है जो आपके अंदर, जो आपसे ये सब पूछवा रहा है, ठीक है। ये आपके अंदर ये एक्साइटमेंट क्रिएट कर रहा है कि ये क्यों है, क्वेश्चन एंड आंसर का एक्साइटमेंट, तो ये रीज़न की क्वालिटी है, एलिमेंट है। दूसरा एलिमेंट करेज, हिम्मत। मतलब कि जब भी आपको सप्रेस किया जाए या कुछ ऐसी बात आ जाए जहाँ हिम्मत दिखानी हो तो आप हिम्मत दिखाओ, तो ये आपका करेज का एलिमेंट आपको इसके लिए एनकरेज करता है। और तीसरा एलिमेंट किसी भी आत्मा, किसी भी इंसान या सोल के अंदर होता है, वो होता है एपेटाइट, भूख। भूख सिर्फ खाने की नहीं होती है, भूख होती है कमाने की, धन की, दौलत की, पैसे की, वेल्थ की भूख, ठीक है। तो Plato के अकॉर्डिंग ये तीन तरह के एलिमेंट्स हैं जो किसी भी इंसान के अंदर, किसी भी सोल के अंदर होते हैं, रीज़न, करेज एंड एपेटाइट। यहाँ पे मैंने डायग्राम बनाने का, का ट्राई किया है कि ये एक सोल का डायग्राम है जो आपको अ, सबसे ऊपर वाली लाइन के एंड में दिख रहा होगा। इसमें तीनों एलिमेंट मैंने शो, शो किया है कि एक सोल है और उसके अंदर तीनों एलिमेंट है, C for courage, R for reason and A for appetite, ठीक है। अब देखो दूसरी बात Plato क्या करते हैं, ये कहते हैं कि अगर एक भगवान जब किसी इंसान को बना रहे हैं तो वो ऐसा नहीं है कि सबको बराबर बराबर, मतलब ये मैं एक्सप्लेन करने के लिए बता रही हूँ। Plato ने बेसिकली ये कहा था कि based on dominant element of the soul there are three categories of persons. मतलब कि हर सोल के अंदर ये तीनों एलिमेंट वेरी करते रहते हैं। अब पांचों उंगलियां बराबर तो होती नहीं है, तो भगवान ने भी हम तीन सारे इंसानों के अंदर ये तीनों एलिमेंट बराबर बराबर तो डाला नहीं है। किसी में रीज़न ज़्यादा है, किसी में करेज ज़्यादा है, तो किसी में एपेटाइट ज़्यादा है। तो इस तो अगर मेरे में रीज़न ज़्यादा है तो मेरे अंदर रीज़न की क्वालिटी डोमिनेंट है, करेज ज़्यादा है तो करेज की क्वालिटी डोमिनेंट है, और एपेटाइट ज़्यादा है तो एपेटाइट का क्वालिटी डोमिनेंट है। तो इसी बेसिस पे Plato के अकॉर्डिंग तीन तरह के लोग होते हैं, man of gold, man of silver and man of copper. अब आप मैन ऑफ गोल्ड वाले पार्ट को देखिए तो मैन ऑफ गोल्ड वाले में भी मैंने डायग्राम बनाया है, उसमें आप देखेंगे कि इसमें रीज़न डोमिनेट कर रहा है, तो आर वाला आर ज़्यादा है दिखेगा इसमें आपको। तो इस तरह की सोल के अंदर रीज़न ज़्यादा डोमिनेट करता है, उसमें करेज और एपेटाइट भी है लेकिन रीज़न डोमिनेट करता है। दूसरा तो उनको मैन ऑफ गोल्ड कहते हैं। दूसरा man of silver, man of silver में करेज ज़्यादा डोमिनेट करता है, इसमें सी वाला आपको ज़्यादा दिखेगा, तो ये मैन ऑफ सिल्वर हो गया। तो इसी तरह से, ठीक इसी तरह से एपेटाइट वाले पार्ट में वो इन लोगों के अंदर एपेटाइट ज़्यादा डोमिनेट करता है, इसलिए उनको मैन ऑफ कॉपर कहते हैं। तो यही Plato का मिथ्स ऑफ मेटल है, जिसमें कि वो बात करते हैं कि जिसमें रीज़न डोमिनेट करेगा वो मैन ऑफ गोल्ड है, जिसमें करेज डोमिनेट करेगा वो मैन ऑफ सिल्वर है, और जिसमें एपेटाइट डोमिनेट करेगा वो मैन ऑफ कॉपर है। तो बेसिकली अभी तक हमने क्या देखा थियोरी ऑफ सोल में, हमने देखा कि सोल के अंदर तीन एलिमेंट होता है, reason, courage and appetite, and on the basis of dominant categories, dominant element of the soul, तीन तरह के लोग होते हैं, man of gold, man of silver and man of copper. So let's move on to the next slide. अब देखो, हमने ये तो देख लिया कि आ, हमारे अंदर कौन सी डोमिनेंट क्वालिटी ज़्यादा होगी या क्या-क्या क्वालिटीज़ होती हैं, क्या-क्या एलिमेंट्स होते हैं। अब Plato बोलते हैं कि फंक्शन ऑफ सोल, सोल का काम क्या है। अब देखो, Plato कहते हैं कि सोल का काम है हमें गाइड करना, हमें बताना कि क्या सही है, क्या गलत है, क्या परफेक्ट है और क्या इम्परफेक्ट है। अब ये बताओ कि सोल को कैसे पता, सोल को कैसे पता कि क्या सही है क्या गलत है? तो Plato बताते हैं कि सोल जो है, हमारी आत्मा जो है, वो गॉड का एक पार्ट है, ठीक है। और जब आत्मा गॉड का पार्ट है तो ऑब्वियस सी बात है कि वो गॉड के वर्ल्ड में रह करके आई है। और गॉड का वर्ल्ड क्या है? Ideal world, ideal state Plato का। वो कहते हैं कि हमारी जो आत्मा है वो ideal state में रह करके आई है, वो वहाँ की आइडियल चीज़ों को देख करके आई है। तो जस्ट इमेजिन कि अगर हमारी आत्मा जो है उसने आइडियल वर्ल्ड में कोई पेड़ देखा है, ठीक है, कोई पेड़ देखा है, या फिर मान लो कोई, आ, कोई टेबल देखा है आइडियल वर्ल्ड में। अब जब वो यहाँ आएगी और यहाँ पे जब वो यहाँ के टेबल को देखेगी तो वो कंपेयर करेगी, वो कंपेयर करके बताएगी कि नहीं ये उतना परफेक्ट नहीं है, आइडियल वर्ल्ड में तो टेबल ऐसा होता है, एक परफेक्ट टेबल ऐसा होता है, ये परफेक्ट टेबल नहीं है। तो फंक्शन ऑफ सोल क्या होता है? टू गाइड अस। और वो क्यों, कैसे गाइड करेगा, उसे कैसे पता क्या सही गलत है? तो क्योंकि वो वर्ल्ड, गॉड के वर्ल्ड में रहकर आई है, आइडियल वर्ल्ड में रहकर आई है, उसे पता है कि परफेक्ट चीज़ कैसे दिखती है, तो वो कंपेयर करके हमें बता सकती है। अब देखो, हर सोल के अंदर ये क्वालिटी नहीं होती है कि वो इक्वली इतने अच्छे से कॉम्प्रहेंशन कर सके। अब देखो, जिसके, जिस सोल के अंदर रीज़न डोमिनेट करेगा, क्वेश्चन आंसर करने की एबिलिटी एलिमेंट डोमिनेट करेगा, वही सोल हमें अच्छे से बता सकती है कि क्या सही है क्या गलत है। तो यहीं पे Plato के philosopher किंग की बात आ जाती है। देखो, Plato कहते हैं कि सोल का फंक्शन है हमें गाइड करना। गाइड कैसे करेगी? कंपेयर करके चीज़ों को आइडियल वर्ल्ड से। और ये कंपेयर करने की एबिलिटी सबके अंदर नहीं होती है, ये सिर्फ उन्हीं लोगों के अंदर होती है जिसमें रीज़न, क्वेश्चन एंड आंसर करने की क्वालिटी ज़्यादा होती है, दैट इज़ रीज़न की क्वालिटी ज़्यादा होती है। और ये क्वालिटी जिसके यानी कि मैन ऑफ गोल्ड जो है वही हमें बता सकते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। अब Plato का ये स्टेटमेंट देखिए, पिंक कलर से आई हैव रिटन इट कि only those who have reason can establish kingdom of God on earth. और वो लोग कौन हैं? वो philosopher किंग्स हैं। सिर्फ वही लोग जिनके अंदर रीज़न डोमिनेट करता है वही किंगडम ऑफ गॉड को अर्थ पे स्टैब्लिश कर सकते हैं। और मतलब कि राजा जो है हमारा वो मैन ऑफ गोल्ड होना चाहिए, मतलब उसके अंदर रीज़न डोमिनेट करना चाहिए, तभी उस, क्योंकि तभी वो जान पाएगा कि आइडियल वर्ल्ड में चीज़ें कैसी होती हैं, मतलब आइडियल चीज़ें कैसी होती हैं, तो यहाँ के वर्ल्ड को भी आइडियल बनाने में अपना पूरा कंट्रीब्यूशन देगा। इसीलिए वो कहते हैं कि एक आइडियल वर्ल्ड में जो राजा है वो philosopher होना चाहिए, ठीक है। तो ये Plato का थियरी ऑफ सोल था, जहाँ पर कि वो एक सोल की तीन क्वालिटीज़ के बारे में बताते हैं और बताते हैं कि जिनके अंदर रीज़न डोमिनेट करता है सिर्फ वही जो है रूल कर सकते हैं और उनको वो philosopher कहता है। और उसी में से एक जो सबसे बेस्ट होता है वो philosopher किंग बनता है। आप इसमें अगर कंफ्यूज हो रहे हो ना तो आप बिल्कुल चिंता मत करो, क्योंकि जब आप पूरा Plato कंप्लीट कर लोगे और फिर आप इन सब चीज़ों के बारे में दोबारा पढ़ोगे तो आपको एकदम क्लियर हो जाएगा सब कुछ। तो मैंने इस छोटे से वीडियो में सॉरी अपना बेस्ट देने की कोशिश की है, जितनी नॉलेज मैं दे सकती हूँ। Plato एक बहुत ग्रेट पर्सन है, एक बहुत बड़ी शख्सियत है, उनको छोटे से वीडियो में कवर करना is not possible, but I have tried my best. और ये जो नोट्स हैं वो आपकी बहुत हेल्प करेंगे। So let's move on to the next slide. अब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग Plato की theory of ideas पढ़ रहे हैं। और मैंने क्या कहा था, theory of ideas आते ही आपके दिमाग में कौन सा स्टेटमेंट आना चाहिए कि reality is the shadow of ideas. इसी को प्रूफ करने के लिए हम लोग इतना सब कुछ पढ़ रहे हैं। अब मैंने आपको थियरी ऑफ सोल सिर्फ इसीलिए पढ़ाया था ताकि आपको allegory of cave का कंसेप्ट समझ में आ जाए। अब देखो allegory of cave का कंसेप्ट क्या है। ये कंसेप्ट देने के पीछे Plato का दो ही, दो ही एम था। पहला तो ये theory of knowledge, theory of ideas के स्टेटमेंट को प्रूव करना कि, um, that reality is the shadow of idea, और बताना कि इल्यूजन और रियलिटी में क्या डिफरेंस है। अब देखो allegory of caves कहती क्या है। यहाँ पे Plato एक छोटी सी कहानी टाइप का बता के हमें जो है अपनी थियरी ऑफ ideas को एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। अब ये डायग्राम देखो, इस डायग्राम में जो ये सर्कल टाइप का दिख रहा है आपको, सेमी सर्कल, वो एक cave है, एक गुफा है। Plato कहते हैं कि ये गुफा है और इस गुफा में, अ, चार पांच कई लोग हैं जिनके हाथ बंधे हुए हैं और उनका जो फेस है it is, uh, it, uh, their back is towards mouth of the cave. मतलब cave की जो ओपनिंग है उसकी तरफ उनका वो बैक करके पीठ करके बैठे हुए हैं और उनका हाथ बंद है, वो मूव नहीं कर सकते हैं, वो सिर्फ, अ, cave की काली दीवारों को देख सकते हैं। उनके पीछे आग जल रही है। अब गुफा के बाहर जो भी आदमी या कोई इंसान या फिर कोई जानवर जो है अगर गुजरता है तो उसका जो शैडो है वो गुफा की दूसरी तरफ, जिस तरफ उन लोगों का चेहरा है, वहाँ पे उसका शैडो बनेगा दीवार पे। तो वो लोग सिर्फ शैडो को देख सकते हैं, ना वो आग को देख सकते हैं, ना गुफा की ओपनिंग देख सकते हैं और ना ही वो उन असली लोगों को देख सकते हैं, वो सिर्फ उनके शैडो को देख सकते हैं, ठीक है।
तो आइए जानते हैं इसको और एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। So let's move on to the next slide. Now अब क्या है, देखो तीन चार लोग हैं बैठे हुए हैं, ठीक है, हाथ बंधे हुए हैं, मूव नहीं कर सकते, बैक जो है उनका it is towards mouth of the cave, आग जल रही है और वो जो शेडो बन रहा है, जो शेडो है उसी को वो असलियत मानते हैं। वो मानते हैं कि यही जो ब्लैक एंड वाइट दुनिया है ना, यही असली दुनिया है। वो ब्लैक एंड वाइट उन्होंने बकरी देखी है, ब्लैक एंड वाइट आदमी का शेडो देखा है, वो जानते ही नहीं है कि बकरी ऐसे कलरफुल भी होती है या कोई, कोई जानवर है वो ऐसे रियलिटी में एग्जिस्ट करता है। उनको सब कुछ ब्लैक एंड वाइट ही मालूम है और वो उसी को सच्चाई मानते हैं, उसी में वो खुश हैं, ठीक है। लेकिन फिर क्या होता है आगे, आगे क्या होता है कि उसी में से जो एक इंसान है वो बड़ा क्यूरियस होता है, ठीक है, वो बहुत कोशिश करता है अपना जो ये हाथ का चेन है उसको तोड़ने की, और बहुत कोशिश करने के बाद उसका चेन एक दिन टूट जाता है। फिर क्या होता है, फिर वो गुफा के बाहर निकल कर के आता है, बाहर निकल कर के आता है और वो देखता है कि अरे बाहर की दुनिया तो एकदम अलग है। पहले सनलाइट उसकी आंखों पे पड़ती है, वो उसकी आंखों में दर्द होता है। फिर वो कोशिश करके धीरे धीरे अपनी आंखें खोलता है, फिर वो दुनिया को ध्यान से देखता है, वो पेड़ों को देखता है, वो हरे हरे चमकदार पत्तों को देखता है, वो जानवरों को देखता है, उसे बड़ा आश्चर्य होता है और उसे बड़ी खुशी होती है। उसे पता चल जाता है, वो एक एनलाइटमेंट वाला स्टेज होता है उसके लिए। उसको पता चलता है कि असली में दुनिया कैसी होती है और उसे समझ आ जाता है कि हम लोग इल्यूज़न में जी रहे थे, असली दुनिया तो ये है भाई साहब। फिर वो अंदर आता है, फिर क्या अंदर आता है, दोस्तों को बताता है, सब बड़ा मजाक उड़ाते हैं, कहते हैं ये क्या बकवास कर रहा है, हमने तो ब-, मतलब पैदाइशी से पैदाइश पैदा होते ही यही सब देखा है, ब्लैक एंड वाइट ही देखा है, हमें तो नहीं लगता कोई ऐसी दुनिया है। सब खूब मजाक उड़ाते हैं, बंदा बैठ जाता है, ठीक है। फिर क्या होता है, बैठ गया, उसके बाद फिर उन सबको बोलता है कि भाई साहब चल के देखो, बाहर सच में ऐसी दुनिया है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। बहुत फोर्स करने के बाद लोग, अ, वो कुछ लोगों को लेकर के आ पाता है बाहर। फिर वो लोग भी एनलाइटमेंट, एनलाइटेड वाला स्टेज उनके लिए भी होता है और वो लोग भी फिर असली दुनिया को देख पाते हैं। तो ये थी दो, जो ये थी उनकी पूरी एलेगरी ऑफ केव का कंसेप्ट। अब देखो वो ये एलेगरी ऑफ केव से क्या दिखाना चाहते हैं, वो ये दिखाना चाहते हैं कि देखो ये जो तीन चार लोग हैं ना जिनके हाथ बंधे हुए हैं, वो इग्नोरेंस को शो कर रहे हैं, और जो ये जो केव है ना, प्लेटो ये बता रहे हैं कि ये जो cave है यही हमारी दुनिया है, यही वर्ल्ड ऑफ इल्यूज़न है, और जो बाहर जा कर के जो वो इंसान देखता है वो रियल वर्ल्ड है, मतलब कि वो गॉड्स वर्ल्ड है, ठीक है। और, अ, इसी को अब देखो वो इंसान ही क्यों चेन तोड़ता है, बाकी सारे क्यों नहीं तोड़ पाते हैं, क्योंकि वो इंसान के अंदर रीज़न की क्वालिटी डोमिनेट करती है। इसी चीज़ को समझाने के लिए मैंने आप लोगों को थियरी ऑफ सोल पढ़ाया था कि यहाँ पे कंफ्यूजन ना हो। अब वो इंसान के अंदर रीज़न की क्वालिटी डोमिनेट करती है, वो एक philosopher है अपने माइंडसेट से, तो वो ऐसे बंद के नहीं रह सकता। वो क्वेश्चन करता है अपने आप से कि मैं क्यों बैठा हुआ हूँ, मैं क्यों ऐसे ज़िंदगी भर बैठा हुआ हूँ, ये क्या है मेरे सामने। ये सब जानने के लिए क्यूरियोसिटी होती है और वो अपना, अ, चेन तोड़ने की कोशिश करता है, तोड़ता है, बाहर निकलता है और एनलाइटेड हो जाता है, ठीक है।
और बाकी लोगों को भी प्रमोट करता है। तो ये जो इंसान है ये फिलोसोफर है, इसके अंदर रीज़न की क्वालिटी डोमिनेट कर रही है और बाकी जो लोग हैं वो फिलोसोफर्स नहीं हैं, उनमें करेज और एपेटाइट की क्वालिटी डोमिनेट करती है। तो ये थी, इस बात से Plato ने अपनी थियरी प्रूफ कर दी। हमने थियरी ऑफ आइडियाज़ में Plato का कौन सा क्या देखा था उनका स्टेटमेंट कि reality is the shadow of idea, और इसी को प्रूव करने के लिए allegory of cave को समझा करके Plato ने बताया कि देखो, समझो, सच में रियलिटी जो है ना, जिसे तुम रियलिटी मान रहे हो, तुम्हारे हाथ बंधे हुए हैं, शैडो को देखकर तुम रियलिटी मान रहे हो, ये रियलिटी नहीं है। रियल वर्ल्ड तो बाहर है, गुफा के बाहर जाकर देखो, सनलाइट असली में देखो कैसी होती है, असली में देखो पेड़ कैसा होता है, जानवर कैसे होते हैं, वो रियल वर्ल्ड है। वो समझाते हैं वही वर्ल्ड ऑफ गॉड है और तुम अभी इल्यूज़न वर्ल्ड में गुफा वाली ज़िंदगी जी रहे हो, तो चलो बाहर निकलो, वर्ल्ड ऑफ गॉड को देखो कि कैसा है। तो इसी चीज़, यही Plato की थियरी ऑफ आइडिया थी जो कहती थी कि reality is the shadow of idea, और उसी को प्रूफ करने के लिए Plato ने ये थियरी दे दिया। So this is all about the video. Video के नेक्स्ट पार्ट जो है वो भी मैं अपलोड कर दूंगी। यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत thank you so much, and please like, share and subscribe to my channel that is talking Pollitty. तब तक के लिए good bye and So this was all about the first part of the video. Thank you so much for watching till now. And इस वीडियो के जो नेक्स्ट पार्ट हैं वो भी अपलोड कर दिए जाएंगे। So study hard, be motivated and keep watching my videos. So अगर अब आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please like, share and subscribe to my channel talking Pollitty. तब तक के लिए गुड बाय। This is.